आप सभी का स्वागत है फिर से एक मजेदार pc build वाले वीडियो में। गाइस आज हम pc build करने वाले हैं जो कि होगा 97,000 रुपीस के अंडर में। इसमें आप चाहो तो हाई लेवल की गेमिंग, हाई लेवल की एडिटिंग, हाई लेवल के ग्राफिक डिजाइनिंग वाले काम हो, एनिमेशन वाला काम है वो भी करना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। डेवलपर हो तो जो भी आप कोडिंग वाला काम, डेवलपिंग वाला जो काम करना चाहते हो वो भी कर सकते हो। ट्रेडिंग वाला एक pc build चाहिए और उसमें आप चाहो तो साथ में थोड़ा सा एंटरटेनमेंट पर्पज से गेमिंग अच्छी कर पाओ तो ये pc build आपके लिए ही है। हम सबसे पहले cpu की बात करें, cpu हमने सिलेक्ट किया है AMD की तरफ से आने वाला Ryzen 5 7600X। इस cpu में आपको 6 कोर एंड 12 थ्रेड देखने मिल जाते हैं। तो इस cpu की जो बेस क्लॉक है वो आपको 4.7 गीगाहर्ट्ज की मिल जाती है और इसकी मैक्स फ्रीक्वेंसी है वो आपको 5.3 गीगाहर्ट्ज की मिल जाती है। जो L2 कैच मेमोरी है 6 MB की मिल जाती है। और जो ये cpu है वो AM5 socket सपोर्ट करता है और RAM सपोर्ट करता है DDR5 वाली 5200 मेगाहर्ट्ज या उससे ऊपर वाली RAM आपको लगानी है इसके साथ। इस processor की प्राइस की बात करें गाइस तो अभी के टाइम पे इसकी थोड़ी सी प्राइस है वो गिरी है, मतलब कि थोड़ा सा सस्ता हुआ है ये अभी। तो ये आपको मार्केट में थोड़ा सा ढूंढोगे, थोड़े से अच्छे शॉप वाले होंगे, मतलब कि बड़ी शॉपों में ढूंढोगे तो वहां पे आपको ये 18,000 से लेकर 20,000 के अंदर बहुत ही आसानी से ये cpu आपको मिल जाएगा। और 20,000 से ज्यादा में बिल्कुल भी नहीं लेना है। इसकी फ्रीक्वेंसी और इसका जो परफॉर्मेंस है वो बहुत हाई लेवल का है। के लिए यहाँ पे जो ये processor है वो थोड़ी सी ज्यादा हीट क्रिएट करेगा, इसका मामला ठंडा नहीं रहेगा नॉर्मल कूलर के लिए आपको लगाना पड़ेगा लिक्विड कूलर। और लिक्विड कूलर में हमने यहाँ पे जो लिक्विड कूलर सिलेक्ट किया है गाइस वो है डीप कूल की तरफ से LE500 240mm का ये लिक्विड कूलर है। ARGB के नशे भी इसमें भरपूर मिल जाते हैं और इनफ है हमारा जो ये cpu है उसको ठंडा रखने में बिल्कुल कैपेबल है। ये जो लिक्विड कूलर है 240mm का और लुक वाइज में भी बहुत ही अच्छा लगेगा आपके pc build के साथ। तरीके का लिक्विड कूलर है डीप कूल की तरफ से। और इसकी प्राइस की हम बात करें गाइस तो ये आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से पांच से साढ़े पांच हजार में बहुत ही आसानी से आपको ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगा। अभी बात आती है गाइस यहाँ पे motherboard की, तो motherboard भी हमने अच्छा सिलेक्ट किया है और हो सके उतना सस्ता बट परफॉर्मेंस हमें अच्छी दे वैसा motherboard हमने सिलेक्ट किया है। गीगाबाइट की तरफ से B650M मॉडल जो है वो हमने सिलेक्ट किया है। ये motherboard में आपको VRM पे भी बहुत ही अच्छी हीट सिंक देखने मिल जाती है और उसके साथ साथ जो हमारी m.2 SSD के दो स्लॉट है उसके ऊपर भी उनको बहुत ही अच्छी क्वालिटी की हीट सिंक देखने मिल जाती है, इससे कि हमारी VRM और हमारी जो m.2 SSD इसके साथ अटैच होगी वो भी एकदम चिल्ड होकर चलेगी। यहाँ पे ये भी है कि इसमें आपको पोर्ट में 3.2 वाले पोर्ट मिल जाते हैं, इसमें आपको टाइप सी वाला भी एक पोर्ट मिल जाता है, ये एक अच्छी चीज है। PCI Gen 4 भी आपको इसमें देखने मिल जाता है और 2.5 गीगाहर्ट्ज वाला इथरनेट पोर्ट भी आपको देखने मिल जाता है। ये लुक वाइज में भी बहुत ही अच्छा लगता है, उस तरीके का motherboard है। और ये motherboard हमारा जो cpu है के लिए बिल्कुल कैपेबल है, इसकी VRM भी उस मुताबिक कैपेबल है। अच्छा motherboard है, हमें जो काम चाहिए उस मुताबिक को motherboard यहाँ पे देखने मिल जाता है। प्राइस की बात करूं गाइस, ऑफलाइन मार्केट में ये 12 से 12.5 के आसपास आपको बहुत ही आसानी से यही motherboard आपको देखने मिल जाएगा। ऑनलाइन मार्केट में 14 से 15 के आसपास चलता है, ऑफलाइन में बिल्कुल आसानी से आपको 12 से 12.5 के आसपास आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। तो ये motherboard आपको परचेस कर लेना है। तो गाइस अभी RAM की बात आई तो RAM यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे DDR5 वाली 5200 मेगाहर्ट्ज वाली, क्योंकि हमारा जो cpu है वो भी इसी टाइप की RAM है वो सपोर्ट करता है। तो इसके लिए मैंने जो RAM सिलेक्ट की है वो ऑब्वियस सी बात है, ज्यादातर मैं जो pc build में सबसे ज्यादा सिलेक्ट करता हूँ RAM वही ब्रांड की और वही मॉडल मैंने सिलेक्ट किया है, जो कि है कोर्सेर की तरफ से आने वाली वेंजेंस मॉडल 5200 मेगाहर्ट्ज वाली ये RAM है। अगर आपका थोड़ा सा बजट कम है तो अभी के टाइम पे आप सिर्फ सोलह जीबी RAM लगा सकते हैं, जो कि आपको चार हजार रुपए में पड़ जाएगी। और अगर अभी टाइम पे ही मैंने जो कहा उसी तरीके का pc build का आपका बजट है नाइन्टी सेवन थाउजेंड रुपीज में आप कर सकते हैं पूरा pc build, तो आपको सोलह सोलह जीबी की दो स्टिक लेनी है, जिससे कि बत्तीस जीबी RAM हो जाएगी और ये आपको आठ हजार रुपए में मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी और आठ हजार रुपए से कम में भी मिल सकती है और आपको परफॉर्मेंस भी इसमें बहुत अच्छी देखने मिलेगी। तो अभी बात आती है STORAGE की। STORAGE में मैंने सिलेक्ट की है M dot two S S D W D की तरफ से ब्लैक सेवन हंड्रेड सेवेंटी जो मॉडल है जेन फोर वाली SSD है, ये वन टीबी वाला वेरिएंट है वो हमने सिलेक्ट किया है। ये आपको बहुत ही अच्छी रीड एंड राइट स्पीड दे देगा, आपके डेटा ट्रांसफर में, वीडियो एडिटिंग में बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है, गेमिंग में हर जगह पे ये आपको बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहेगा और इससे भी आपकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज्यादा इंक्रीज होगी। और ये M dot two S S D है वो मार्केट में बहुत ही आसानी से आपको छह हजार से साढ़े छह हजार के आसपास ऑनलाइन एंड ऑफलाइन मार्केट में वन टीबी वाला जो वेरिएंट है वो बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। WD Black S N seven hundred seventy जो मॉडल है वो। अभी बात आती है यहाँ पे GPU की गाइस। GPU है वो हमने सिलेक्ट किया है Nvidia की तरफ से आने वाला forty sixty Ti eight GB वाला वेरिएंट है, जो कि आपको लेना है गीगाबाइट ब्रांड का ईगल वाला जो एडिशन है वो आपको बहुत ही आसानी से मार्केट में अभी के टाइम पे ईगल एडिशन वाला जो थ्री फैन वाला GPU है पैंतीस हजार से साढ़े पैंतीस हजार के आसपास ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगा। और सच कहूं तो इतने में ये आपको GPU मिलता है 4060 Ti, तो बहुत ही अच्छी डील रहती है। और सच में जो ये परफॉर्मेंस देगा, अगर आप वीडियो एडिटिंग करना चाहते हो तो भी बहुत अच्छी वीडियो एडिटिंग आप कर पाओगे और जो गेमिंग है के वाली गेमिंग भी बहुत ही अच्छी तरीके से कर पाओगे और 4K में आप लो सेटिंग में और मीडियम सेटिंग में 4K में भी गेमिंग कर पाओगे, उस तरीके का कैपेबल ये GPU है गाइस। और ये GPU भी बहुत अच्छा पावरफुल है और सारे जो हमारे कंपोनेंट है वो पावरफुल है, तो उस मुताबिक एक अच्छी पावर सप्लाई भी चाहिए जो कि इसको एक प्योर पावर दे पाए और अच्छी तरीके से हमारे सारे कंपोनेंट को पावर मिल पाए। इसके लिए हम यहाँ पे पावर सप्लाई है वो सिलेक्ट करेंगे कोर्सेर ब्रांड की तरफ से आने वाली C V six hundred fifty छह सौ पचास वोल्ट वाली ये पावर सप्लाई है गाइस। बहुत ही आसानी से मार्केट में ये आपको पांच हजार रुपए में मिल जाएगी, पांच हजार से ज्यादा में नहीं लेनी है। सही प्राइस इसकी पांच हजार रुपए है तो पांच हजार रुपए में ही इसको आपको लेना है। C V six hundred fifty Corsair की जो ये पावर सप्लाई है बहुत ही अच्छी क्वालिटी की पावर सप्लाई है, तो मैं यही रिकमेंड करता हूँ कि यही पावर सप्लाई आपको लेनी है। एटी प्लस बोर्ड सर्टिफिकेट के साथ ये पावर सप्लाई आती है, तो बिल्कुल एक अच्छी क्वालिटी की पावर सप्लाई होगी। ये पावर सप्लाई आपको परचेस करनी है, मेरी सलाह यही है। अभी यहाँ पे CABINET की बात आए तो CABINET में गाइस तो मैं ये कहता हूँ कि मैं यहाँ पे रिकमेंडेड करता हूँ वो भी आप ले सकते हैं और उस प्राइस में आपको कोई दूसरा CABINET मिलता है तो वो भी आप ले सकते हैं। आपको ये देखना है कि हमने जो 240 mm वाला जो लिक्विड कूलर यहाँ पे परचेस किया है वो आपके CABINET के साथ अच्छी तरीके से अटैच हो पाए, उस तरीके का आपको CABINET लेना है। तो यहाँ पे जो मैंने CABINET सिलेक्ट किया है चार हजार के प्राइस में, जो कि है गैलेक्स की तरफ से आने वाला रेवोल्यूशन जीरो वन मॉडल है। आप देख सकते हैं लुक वाइज में बहुत खतरनाक लुक लेके आता है और इसमें आपको ब्लैक एंड व्हाइट दोनों वेरिएंट वाले CABINET मिल जाते हैं। थ्री प्री इंस्टॉल फैन आगे की तरफ मिल जाते हैं और एक एग्जॉस्ट फैन पीछे की तरफ मिल जाता है। ए आर जी बी फैन है वो आपको इसमें देखने मिल जाते हैं और सच में एक अच्छी क्वालिटी का CABINET भी है गैलेक्स का रेवोल्यूशन जीरो वन मॉडल। तो ये आपको परचेस करना है चार हजार के बजट में। तो ये था हमारा pc build पूरा नाइन्टी सेवन थाउजेंड रुपीज के अंडर में। गाइस ये pc build आपको कैसा लगा और क्या ये pc build आप करने वाले हो मुझे कमेंट में आप बताना। और ये वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर कर देना। और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हो और आपको इंटरेस्ट है pc build में और लैपटॉप में और ऐसी टेक्नोलॉजी से जुड़ी हुई जानकारी में, तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हो।